अस्सलाम वालेकुम Excel की एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। अच्छा, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम Excel में जो है वो Chat GPT को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं और उसको यूज़ करके जो है वो अपने फार्मूलाज को किस तरह से उससे बनवा सकते हैं और किस तरह से जो है अपने, जैसे अगर हमारी Excel की स्किल्स नहीं है तो हम Chat GPT के ज़रिए जो है अपने काम Excel के किस तरह से करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक Excel की शीट है और यहाँ पे एक कॉलम में जो है वो कुछ ट्रैकिंग नंबर है मेरे पास, जिससे नाम आ रहे हैं और उसके साथ जो है ट्रैकिंग नंबर आ रहा है। अब मुझे इसमें जो काम करना है वो ये करना है कि जो लास्ट का ट्रैकिंग नंबर है ये निकालना है, ठीक है। तो अगर आपको थोड़ा बहुत भी Excel आता हो तो ये कि आप इसमें राइट का फार्मूला लगा लोगे, लेकिन प्रॉब्लम क्या आएगी कि यहाँ पे जो लेंथ है वो सेम नहीं है, ठीक है। तो उसकी वजह से जो है वो कभी पूरा नंबर आएगा, कभी पूरा नंबर नहीं आएगा, ठीक है, वरना लाइट राइट और लेफ़्ट के फार्मूले से काम हो जाता है। अब अगर मेरी स्किल्स नहीं है इतनी, मुझे ये चीज़ नहीं आती, तो मैं क्या करूँगा फिर? तो या तो ये कि आप किसी अपने कोलीग से पूछ लें, वो आपको बताएगा और उसको भी नहीं आता तो आपको फिर जो है प्रॉब्लम्स होंगी। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप Chat GPT को इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। मैं ब्राउज़र पर आता हूँ, यहाँ पर मैंने Chat GPT ओपन किया हुआ है, ठीक है। इसमें लॉगिन करना बहुत आसान है, सिंपल आप जो है अपनी जीमेल की आईडी डालते हैं या कोई भी आईडी डाल के इसमें लॉगिन कर लेते हैं और इसका जो है वो फ्री अकाउंट आपका क्रिएट हो जाता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको बोलता हूँ कि मुझे जो है जो भी मतलब प्रॉब्लम है वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। जैसे मुझे यहाँ पर इसको क्या बताना है कि मेरा जो डेटा है सही है वो इस फॉर्म में है और उसमें से मुझे लास्ट के नंबर जो है वो निकालना है, तो मैं इसको ये लिख देता हूँ। अच्छा, लाजमी नहीं है कि आपको जो इंग्लिश है, आप अपनी जो नॉर्मल इंग्लिश होती है उसमें भी इसको बोल सकते हैं और ये उस चीज़ को भी समझ लेता है। जैसे मैं इसको बोलता हूँ कि मुझे एक फार्मूला बना के दो, ठीक है, बना कर दो, आप रोमन इंग्लिश में लिख सकते हैं जिसमें वो लास्ट के नंबर्स निकाल कर दे, ठीक है। और मैं इसको बोल देता हूँ कि डेटा इस तरह से है, ठीक है। आप इसको डेटा भी दे देंगे तो इसके लिए और आसान हो जाएगा कि उसको करना क्या है, ठीक है। उसको समझ कर और फार्मूला आपको बना के दे देगा। अब मैंने जो है उसको एंटर कर दिया। अब आप देख लें कि आपको जवाब भी जो है वो रोमन इंग्लिश में ही दे रहा है। अगर आप इसे इंग्लिश में पूछेंगे तो आपको इंग्लिश में जवाब देगा, उर्दू में पूछेंगे तो उर्दू में जवाब देगा, और अगर रोमन इंग्लिश में बोलेंगे तो रोमन इंग्लिश में जो है आपको जवाब देगा। अच्छा देखें, अब इसने जो है क्या किया है कि सिंपल राइट का फॉर्मूला लगा कर और टेन कर दिया। मैं इसको कॉपी करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो मेरा आंसर यहाँ पर सही आ रहा है, ठीक है। मैं इसको ड्रैग करता हूँ तो अब देखें यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है, यहाँ पर एस आ रहा है, ठीक है। मेरा आंसर जो है वो ठीक नहीं आ रहा, तो मैं इसको बोल देता हूँ दोबारा। देखें इसका भी जो आंसर है ना वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं आता, आपको आपको जो मतलब थोड़ी सी बातचीत करनी पड़ती है और चीज़ों को जो है वो सही करवाना पड़ता है, ये भी मिस्टेक्स करता है, ठीक है। तो मैं इसको बोलता हूँ कि मेरा ठीक है, तो ये अपने उस फार्मूले में ही जो दोबारा से करेक्शन करेगा और करेक्शन करने के बाद जो है वो आपको दे देगा। ठीक है, तो हम यहाँ से उसको कॉपी करते हैं और चेक कर लेते हैं कि अब ये काम सही हुआ है। ठीक है, तो अभी भी ये काम सही नहीं हुआ है, उसको दोबारा बोलते हैं और थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन कर देते हैं। अब देखते हैं कि ये क्या करता है। ठीक है, इसने ये दो formulas बनाए हैं, इसको हम कॉपी करके चेक कर लेते हैं कि अभी काम कर रहे हैं या नहीं। तो ये इसने काम किया है और इसको हम ड्रैग कर देते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो फार्मूला है वो इसने करेक्ट बना कर दे दिया है। वो सिर्फ नंबर जो लास्ट के ट्रैकिंग नंबर आ रहे हैं उन्हीं को जो है वो यहाँ पर शो करवा रहा है। ठीक है, तो अब अगर मुझे काम नहीं आता होता तो मुझे देखें इसने जो फार्मूला बनाया है ये काफ़ी लेंदी है, मतलब इसने तीन चार फार्मूला की कम्बिनेशन से जो है वो एक फार्मूला बनाया है जिसमें ट्रिम का फार्मूला लगाया है, मिड का लगाया है, फाइंड का लगाया है, इसके बाद लेंथ का लगाया है और फिर लेंथ का लगाया है। ठीक है, एक कम्बिनेशन बना के आपको दे दिया, लेकिन आपका जो रिजल्ट है वो आपको आ रहा है, मिल रहा है। ठीक है, आपका काम जो है वो हो गया। तो आपको इतना लंबा फार्मूला खुद टाइप करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल Chat GPT को बोलेंगे वो आपको फार्मूला बना के दे देगा और आपका जो मसला है, जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से जो आप Chat GPT को यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको एक, एक और एग्जांपल देता हूँ कि जैसे मेरे पास यहाँ पे शीट टू है, ठीक है, यहाँ पे प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास और उनकी जो है सेल्स आ रही है जनवरी, फरवरी और मार्च में। अब मुझे करना यह है कि इसमें जनवरी की जो सेल है उसमें से मुझे खाली फार्मूला इस तरह का चाहिए कि वो खाली ए प्रोडक्ट की जो है मुझे सेल सम करके दिखा दे। ठीक है, तो अब मैं इसको कॉपी करूँगा, Chat GPT में आ जाऊँगा मैं एक, अच्छा जब भी जो है आप इससे कोई भी बात करें तो उसमें करना ये होता है कि न्यू चैट ओपन कर लें। ठीक है, अगर इसी चैट में आप उससे पूछेंगे ना तो वो आपको इसी फार्मूले में जो है वो अपॉइंटमेंट करता रहेगा, चेंजेस करता रहेगा और इसी को जो है वो बार बार दिखाता रहेगा। तो इसलिए जो आप इसको न्यू कर लें यहाँ से आके, और अब यहाँ पे जो अपनी जो आपकी दूसरी क्यूरी है जो भी वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मुझे क्या करना है यहाँ पे कि मैं इसको बोलता हूँ कि मुझे प्रोडक्ट ए की, ठीक है, और मैं इसको यहाँ पे डेटा भी कॉपी कर देता हूँ, उसको ऊपर बोल देता हूँ कि डेटा इस तरह से। ठीक है, तो आप देखते हैं कि ये क्या फार्मूला बना के देता है। अच्छा देखिए, कभी कभी जो है रिस्पॉन्सेज दो एक साथ भी दे देता है कि ये भी रिस्पॉन्स है और वो भी रिस्पॉन्स है, जो भी आपको समझ में आप कर सकते हैं। अभी हम जो है उसको कॉपी करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेता हूँ। तो अच्छा जी, तो अब ये जो मेरे पास सम लेकर आ रहा है वो आ रहा है टू फोर्टी सिक्स। अब इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या ऐसा है या नहीं है। तो हमारे पास जो प्रोडक्ट ए है हम उसको फ़िल्टर कर लेते हैं।
ठीक है, फ़िल्टर करने के बाद जो हमारा रिज़ल्ट आ रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं 246। ठीक है, तो इसने जो हमें फार्मूला बना के दिया है वो एक्यूरेट बना के दिया है कि हम यहाँ पे जो है वो, अ, ए के प्रोडक्ट का सम लेकर आ रहे हैं जनवरी का, ठीक है, जैन का। अब मैं बोलूँ कि इसी तरह से जो मुझे बी का भी चाहिए, सी का भी चाहिए और डी का भी चाहिए। तो नॉर्मली जिसको Excel आता है वो यहाँ पे इसको चेंज करके अपना काम कर सकता है, लेकिन अगर आपको Excel नहीं आता आप इसको बोल दें, ठीक है, आप देख सकते हैं मैं इससे बिल्कुल जो रोमन एक चीज़ होती है उस तरह से बात कर रहा हूँ, मैसेज टाइपिंग जो होती है, और ये मुझे उसी में जवाब दे रहा है और मेरा काम करके दे रहा है। अब देख रहे हैं इसके बी का भी कर दिया, इसको बोल देता हूँ सी, सी, ठीक है, तो उसने मुझे सी का भी दे दिया। सिंपल, आपको कुछ नहीं करना, कॉपी पेस्ट करना है और आपका काम जो है वो यहाँ पर हो जाएगा। ये खुद आपको जो है अपना आपका जो काम है करके दे रहा है। ठीक है, आप देख सकते हैं बोला अब डी, तो ये समझ गया कि हाँ यही काम जो है वो डी के लिए करना है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरी जैन की ए की सेल आ गई है, बी की आ गई है, सी की आ गई है और डी की आ गई है। अगर हम डी की सेल को वेरीफाई करें तो 566 था, हम इसमें जो है फिल्टर लगा लेते हैं और सेल को चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 566। ठीक है, सम अगर आप इसका देखें तो 566 आ रहा है, तो यानी कि इसने मुझे सही बना के दे दिया। अब मैं इसमें एक और कंडीशन लगा देता हूँ कि मुझे, ठीक है, मुझे क्यूरी थी कि मुझे जो है वो तीनों महीनों की एक साथ सम करनी है, तो उसका फार्मूला बना के दे दो। इसने एक फार्मूला बना के दे दिया है और अब मैं यहाँ पे डी में इसको पेस्ट करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि इसने जो है वो सम कर दिया है। चेक करने के लिए हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं, इसने सही रिजल्ट हमें दिया ही नहीं दिया, तो हम इन सबको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर सम दिखा देगा 2088, तो इसने हमें परफेक्ट आंसर दिया है यहाँ पे इसका सम करके। ठीक है, तो ये मैंने आपको बस जस्ट छोटी छोटी सी एग्जांपल्स दिए हैं। आप इसको जो है वो बहुत ज़्यादा जो कॉम्प्लिकेटेड क्यूरीज होती हैं आपकी उसमें भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन उसमें ये कि उसमें थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम होगी, मतलब आपको असल में होता है कि आपको जो आपकी जो प्रॉब्लम है, तो आपको क्यूरी है वो आपको उसको सही से समझानी है। अगर एक बार समझ जाता है तो फिर रिज़ल्ट जो है वो बिल्कुल परफेक्ट देता है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे इसने जो है वो परफेक्ट रिजल्ट दिया हमें। शीट वन में जैसे हमें कुछ प्रॉब्लम्स आई थी, ठीक है, इसने थोड़ा सा गलत दिया, फिर हमने उसको समझाया, समझ में आ गया तो उसने जो हमें सही आंसर दे दिया। तो इस तरह से होता है कि आप जो है उसको थोड़ा सा समझाएँ तो ये समझ जाता है और Excel आपके लिए फिर जो है बिल्कुल आसान हो जाता है, मतलब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो जो करना चाहें, जो भी फार्मूलाज लगाना चाहें वो आप इससे बोलें, ये आपको जो वो सारी, अ, कॉम्प्लिकेटेड फार्मूलाज जो है वो बना के देगा और आपको सिंपल जो है कॉपी पेस्ट करना है और ये जो काम कर देगा। ठीक है फ्रेंड, तो उम्मीद है मुझे कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल माइक गाइड को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।